तो पिछले एपिसोड में तीनों डीमन गॉड ने एक्सरसिज्म पास पर अटैक करने का प्लान बना लिया था, जिसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं कि हाओ चेन सायर के साथ में होता है और वे दोनों भी यहाँ के मरे हुए सोल्जर के याद में लैंप को उड़ा रहे थे। तभी इसी वक्त हाओ चेन लाइट एलिमेंटल स्पिरिट को बाहर निकालता है और उससे कहता है कि अब मेरे प्रॉमिस को पूरा करने का टाइम आ गया है, क्योंकि असल में जब सभी लोग इसे पाने की कोशिश कर रहे थे, तब वहाँ पर हाओ चेन ने उससे प्रॉमिस किया था कि अगर वो उसे चूज़ करेगी तो फिर बाद में वो उसे पूरी तरह से फ्री कर देगा और इसी के साथ उसने यह भी कहा था कि मैं अपना प्रॉमिस कभी नहीं तोड़ता। इसीलिए हाओ चेन लाइट एलिमेंटल स्पिरिट से कहता है कि अब तुम पूरी तरह से फ्री हो, जिसके बाद हम देखते हैं कि इसके बारे में सुनकर लाइट एलिमेंटल स्पिरिट भी हैरान हो जाती है और इसी के साथ साथ वो इस बात से बहुत ज़्यादा खुश भी हो गई थी। इसीलिए वो फ्लाई करते हुए इसके पास में आ जाती है और इसे आज़ाद करने के लिए हाओ चेन को थैंक यू भी कहती है। तब इस पर हाओ चेन उससे कहता है कि अब तुम यहाँ से जा सकती हो, लेकिन तुम ध्यान रखना कि तुम फिर से किसी दूसरे के पकड़ में न आ जाओ। जिसके बाद हम देखते हैं कि इस बात से लाइट एलिमेंटल स्पिरिट और भी ज़्यादा खुश हो गई थी और फिर वो फ्लाई करते हुए यहाँ से दूर चली जाती है। तभी हाओ चेन सायर से कहता है कि यहाँ पर आसमान में बहुत सारे लाइट हैं, जो कि दिखने में बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा है। तब इस पर सायर उससे कहती है कि मैं भी इसे फील कर पा रही हूँ और इसके बाद हम देखते हैं कि वे दोनों इसी तरह से इस सीन को एंजॉय कर रहे होते हैं। पर तभी इसी वक्त इनके पास में वो छोटा सा लड़का आ जाता है और फिर सायर से कहता है कि मिस, क्या आप इस लैम्प को जलाने में मेरी मदद कर सकती हैं? क्योंकि मेरी बड़ी सिस्टर ने कहा था कि बच्चों को इसे टच नहीं करना चाहिए। लेकिन अब इस बात से सायर यहाँ पर पूरी तरह से हैरान हो गई थी और वो इस बच्चे के तरफ़ देखती रह जाती है। लेकिन अब इसी के साथ हम देखते हैं कि उसे अपने फादर की भी याद आने लगी थी, क्योंकि इसने भी एक बार अपने फादर से यही बात कहा था और इसकी मदर ने उसे कहा था कि बच्चों को इस फायर को टच नहीं करना चाहिए। अब इसके बारे में याद करके सारे यहाँ पर काफ़ी इमोशनल हो गई होती है। इसीलिए हाओ चेन उस लड़के से कहता है कि चलो मैं इसमें तुम्हारी मदद कर देता हूँ, जिसके बाद हम देखते हैं कि वो लड़का जैसे ही उसके तरफ़ जाने की कोशिश करता है, तभी अचानक से वो यहाँ पर नीचे गिरने वाला होता है। लेकिन यह देखते ही सारी इसे नीचे गिरने से बचा लेती है, जिसके लिए वो लड़का इसे थैंक यू भी कहता है। लेकिन हाओ चेन देखता है कि सारा अभी भी काफ़ी इमोशनल है, इसीलिए वो उससे कहता है कि मैं अब यहाँ से जा रहा हूँ और मैं घर पर तुम्हारे आने का वेट करूँगा। तब इसकी बात सुनकर सायर भी इसके लिए मान जाती है और फिर हाओचेन यहाँ से चला जाता है। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि कैप्टन गामा हाओचेन का यहाँ पर इंतज़ार कर रहा था और फिर वो उससे कहता है कि क्या मैं तुम्हारी गर्लफ्रेंड के साथ में कुछ समय नहीं रह सकता। तब इस पर हाओचेन कहता है कि मैं ही केवल सायर के लाइफ में नहीं रहना चाहता और इसीलिए मैं नहीं चाहता कि वो केवल मेरे ऊपर ही डिपेंड रहे। तब उसकी बात सुनकर कैप्टन गामा उससे कहता है कि चलो ये तो ठीक है, लेकिन क्या तुम कुछ समय के लिए मेरे साथ में वॉक पर चलोगे? तब इसकी ऐसी बात सुनकर हाओचेन भी इसके लिए हाँ कर देता है और अब वे दोनों एक साथ में वॉक के लिए यहाँ से निकल जाते हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि कैप्टन गामा हाओचेन को यहाँ के लैंप के बारे में बताने लगा था और कहने लगता है कि असल में ये लैंप हमारे कॉमरेड के सेक्रीफाइस के बारे में बताते हैं, क्योंकि असल में वे सभी यहाँ पर पूरी दुनिया से आए थे, जो कि अपने अपने लाइफ को बहुत ही मज़े से जी रहे थे। लेकिन इसके बाद भी वे सब यहाँ पर आने के लिए एग्री हो गए और इसके लिए उनको हज़ारों माइल ट्रेवल करके यहाँ पर आना पड़ा और यहाँ पर आने के बाद वे सभी केवल एक ही रास्ते पर आगे बढ़ने लगे, जिसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं कि वेंग युआन एक जगह पर अकेले में प्रैक्टिस कर रही थी और वो अपने ग्रैंडपा को याद करते हुए कहती है कि मैं जाइंट स्पिरिट गॉड के ब्लड लाइन को कंटिन्यू ज़रूर करूँगी।
इसके बाद कैप्टन गामा कहता है कि वैसे तो हमें काफ़ी आगे जाना है, जिसके लिए हम सभी को एक के पीछे एक ज़रूर जाना चाहिए। और इसी तरह से हम देखते हैं कि वो इसके साथ में और भी बहुत सारी बातें करता है। वहीं दूसरी तरफ़ लिन सिन भी कोई फ़ील्ड रिफाइन करने में बिज़ी होता है और आखिरकार काफ़ी टाइम के बाद वो इसे बनाने में कामयाब हो गया था, जिस बात से वो यहाँ पर बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है और कहता है कि आखिरकार मैं ब्लड थर्स्ट पिल को रिफाइन करने में कामयाब हो गया, जिसके अंदर सेवेंथ लेवल वाले डीमन का एसेंस है। वहीं दूसरी तरफ़ हम देखते हैं कि एक कैप्टन हानियू को भी लैंप उड़ाने के लिए कहता है, लेकिन हानियू ऐसा करने के लिए रेडी नहीं होता और कहता है कि मैं हेवन के सामने कई बार प्रेयर कर चुका हूँ, लेकिन इसके बाद भी मेरे पेरेंट्स मेरे पास में वापस नहीं आए। इसी वजह से मैं अब इन सारी चीज़ों में विश्वास नहीं करता। तब इस पर वो कैप्टन उसे समझाता है कि भले ही तुम इसके बारे में ऐसा सोच रहे हो, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि भले ही तुम्हारे पेरेंट्स कहीं पर चले गए हो, लेकिन इसके बाद अभी भी उनको तुम्हारे बारे में चिंता ज़रूर होगी। जिसके बाद हम देखते हैं कि आखिरकार हानियू इसकी बात मानने के लिए रेडी हो गया था और वो भी अपने हाथों से एक लाइट लैम्प को आसमान में उड़ाता है। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि वो कैप्टन हानियू के तरफ़ देखता है, जिसके अंदर उसे हानियू के फादर नज़र आ रहे थे और अब इस बात से वो भी काफ़ी इमोशनल हो जाता है। लेकिन अब यहाँ से आगे बढ़ने से पहले मैं अपने एक मिस्टेक को सुधारना चाहता हूँ, क्योंकि पिछले पार्ट में मैंने जब लड़के को सायर की मदर के साथ में देखा था तो मुझे ऐसा लगा था कि उसके फादर होश में आ गए हैं और इसी वजह से मुझसे यहाँ पर शायद मिस्टेक हो गई है। तो इसके बाद हम आगे देखते हैं कि कैप्टन गामा को हाओ चिन के साथ में वॉक करते हुए काफ़ी टाइम हो गया था, जहाँ पर वो उसे बताता है कि मैंने अब तक यहाँ पर अपने बहुत सारे साथियों को खोया है, जिसके बाद हम फ्लैशबैक में देखते हैं कि जब एक बार वो अपनी टीम के साथ में डीमन का सामना करने गया हुआ था, तब वहाँ पर वे डीमन इनके ऊपर काफ़ी भारी पड़ने लगे थे, जिसके बाद कैप्टन गामा के सीनियर ने इसे बचाने के लिए खुद को सेक्रीफाइस कर दिया था और उसे अपनी जान बचाकर वहाँ से भाग जाने के लिए कहा था। अब इन सारी चीज़ों के बारे में याद करके कैप्टन गामा भी काफ़ी इमोशनल हो गया होता है और फिर वो हाओचेन से कहता है कि यह रास्ता सच में काफ़ी डिफ़िकल्ट है, इसीलिए मैं तुमसे कहना चाहता था कि अगर किसी दिन मैं भी यहाँ से छोड़कर चला जाऊँ तो फिर उसके बाद भी तुम इसे कंटिन्यू ज़रूर रखोगे। और इसके बाद वो थोड़ा सा इमोशनल होते हुए उससे पूछता है कि क्या तुम ऐसा करोगे, जिसके बाद हम देखते हैं कि इसके बारे में सुनकर हाओचेन भी कुछ देर के लिए सहम गया था, लेकिन आखिरकार वो कैप्टन गामा की बात मानने के लिए रेडी हो जाता है और फिर इसके हाथों से लाइट को लेते हुए उसे कहता है कि इस वॉर को खत्म करने के लिए ज़रूर ही एक से ज़्यादा रास्ते होंगे और इसीलिए मैं आपसे प्रॉमिस करता हूँ कि मैं इसे कंटिन्यू ज़रूर रखूँगा, जिसके बारे में सुनकर कैप्टन गामा खुश होते हुए उसे कहता है कि यही मेरा आखिरी रूल है और अब इतनी बात कहने के बाद वो यहाँ से चला जाता है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ़ हम देखते हैं कि कैप्टन ली ने लाइट एलिमेंटल स्पीड को पकड़ लिया होता है, जिस बात से वो बहुत ज़्यादा खुश भी हो गया था और कहने लगता है कि फाइनली इतनी शानदार ट्रेजर मेरे पास में वापस आ गई। लेकिन असल में लाइट एलिमेंटल स्पिरिट इसके हाथों से खुद को बचाने के लिए कुछ भी नहीं कर पाती, जिसके बाद कैप्टन ली कहने लगता है कि अगर यह ट्रेजर भी मेरे पास में आ गया, तब इसके मदद से मैं यहाँ पर बहुत ज़्यादा ताकतवर बन जाऊँगा। और इसके बाद वो लाइट एलिमेंटल स्पीड से कहता है कि तुम इंसानों के लिए ही यहाँ पर आई हो। इसके बाद कैप्टन ली उससे कहने लगता है कि वैसे तो तुमने मुझे चूज़ नहीं किया, लेकिन अब तुम्हें यहाँ पर कोई भी नहीं बचा पाएगा। अब इतनी बात कहने के बाद कैप्टन ली अपने पावर का यूज़ करके इसे चारों तरफ़ से कैद कर लेता है, जिसके दौरान हम देखते हैं कि वो लाइट एलिमेंटल स्पिरिट यहाँ से बचना चाहती थी, लेकिन वो इसके हाथों से खुद को बचाने के लिए कुछ भी नहीं कर पाती। फिर कैप्टन ली उसे कहता है कि हिपकप इंसेक्ट अब तुम्हारे साथ में मर्ज होने वाला है, जिसके बाद से मैं सिक्स ईयर ओल्ड हो जाऊँगा और फिर इसके मदद से मैं लेवल एट को ब्रेक थ्रू ज़रूर कर लूँगा। अब इसके बारे में सोचकर कैप्टन ली बहुत ज़्यादा खुश होने लगा था, लेकिन असल में उसे इसके असली सच्चाई के बारे में कुछ भी पता नहीं होता और फिर कहने लगता है कि उसके बाद से मैं तो सबसे ताकतवर सील ऑफ़ गॉड को भी चैलेंज कर दूँगा और इसके अलावा उसके बाद से दो के साथ में फाइट करने का कॉन्फिडेंस भी आ जाएगा। अब इन सारी चीज़ों के बारे में सोचकर कैप्टन ली बहुत ज़्यादा खुश हो रहा होता है और कहने लगता है कि ताकतवर बनने के बाद मैं सबसे पहले डीमन क्लैन के ऊपर अटैक करूँगा और इस तरह से मैं उनको पूरी तरह से बर्बाद कर दूँगा। लेकिन वो जैसे ही लाइट एलिमेंटल स्पीड के साथ में मर्ज होने के लिए जाता है, तभी अचानक से उसके आसपास में डीमन वाली पावर एक्टिवेट हो जाती है और अब इसी के साथ हम देखते हैं कि लाइट एलिमेंटल स्पिरिट मदद के लिए हाओचेन को आवाज़ लगाने लगी थी, जिसके बारे में सुनकर हाओचेन भी जान जाता है कि वो किसी खतरे में है और अब इस बात की वजह से वह भी काफ़ी परेशान हो गया था। वहीं दूसरी तरफ़ हम देखते हैं कि कैप्टन ली डीमन गॉड के पावर को देख पूरी तरह से हैरान हो गया होता है और लाइट एलिमेंटल स्पिरिट से पूछने लगता है कि आखिरकार तुम हो क्या? लेकिन असल में लाइट एलिमेंटल स्पिरिट भी इस बात से काफ़ी हैरान होती है और कहने लगती है कि मेरे अंदर डीमन गॉड का मार कहाँ से आ गया? अब इधर कैप्टन ली भी डीमन गॉड के पावर में बहुत ही बुरे तरीके से फंस गया होता है और वो चाह कर भी इससे खुद को आज़ाद नहीं करवा पा रहा था। लेकिन अब इसी के साथ हम देखते हैं कि यहाँ पर बहुत सारे पोर्टल भी ओपन हो गए थे, जो कि डायरेक्टली डीमन क्लैन से कनेक्टेड थे। इसीलिए अब इस बात से वे डीमन गॉड भी काफ़ी खुश हो गए होते हैं और कहने लगते हैं कि अब इसके मदद से हम एक्सोर्सिज्म पास में जा सकते हैं, क्योंकि असल में वे सभी पिछले कई हज़ार सालों से वहाँ पर एंटर करने में कामयाब नहीं हो पाए थे। इसीलिए वो डिसाइड करते हैं कि इस बार वो इसे पूरी तरह से बर्बाद कर देंगे और इसी के साथ वे सब वहाँ से ऑस्टिन ग्रिफिन के बॉडी को लाने का भी सपना देखने लगे थे, जिसे मारने के बाद वे लोग एक्सोर्सिज्म पास के ऊपर लटका देंगे और फिर इस तरह से वे सब यहाँ पर डीमन एम्परर का वेलकम करेंगे। इसके बाद इसमें से एक डीमन गॉड सभी डीमन को रेडी हो जाने के लिए कहता है, जिसके बाद हम देखते हैं कि वे सभी भी इसके लिए काफ़ी एक्साइटेड हो गए थे और फिर देखते ही देखते वे सब इस पोर्टल के अंदर जाने भी लगते हैं। वहीं दूसरी तरफ़ हम देखते हैं कि हाओचेन को भी अब इसके बारे में पता चल गया था और फिर वो कहने लगता है कि इसके वजह से डीमन तो सीधे एक्सोर्सिज्म पास के अंदर आ जाएँगे, लेकिन उसे समझ में नहीं आता कि आखिरकार ये सब कैसे हो गया और इसके बाद एपिसोड यहीं पर एंड हो जाता है। तो अगर आप इसके अगले एपिसोड के लिए एक्साइटेड हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और कमेंट करके भी मुझे एक बार बता देना।